हेलो दोस्तों, जय हिंद, वंदे मातरम। कैसे हो दोस्तों? आशा करता हूँ कि बच्चे होंगे। दोस्तों देखो, मैं आपके सामने एक और नया प्ले लेके आया हूँ, इसका नाम है OTHELLO, जो विलियम shakespeare ने लिखा है। आज मैं आपको इसकी समरी बताऊंगा। ओके, तो आइए शुरू करते हैं। अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और वीडियो शेयर कीजिए। शुरू करते हैं। OTHELLO, William shakespeare, OTHELLO tragedy in five acts by William shakespeare, यानी कि ये विलियम shakespeare की ट्रेजेडी है। ट्रेजेडी यानी एक दुखांत नाटक है। Written in 1603-64 and published 1622 in a quarto edition from a transcript of an author, authorial manuscript. Okay, OTHELLO जो है एक दोगले आदमी के षड्यंत्र की वजह से OTHELLO अपनी ही पत्नी की जान ले लेता है। ठीक है, तो आइए हम पढ़ते हैं। इस प्ले के पांच एक्ट हैं जिसकी समरी नीचे दी गई है। ये यानी कि ये पांच एक्ट में विभाजित है। ठीक है, तो आइए हम शुरू करते हैं। एक्ट नंबर वन, रोड्रिगो नाम का एक वेल्दी युवक अपने दोगले दोस्त आयागो से मिलता है। यानी कि आयागो बहुत ही इसमें बहुत दोगला किस्म का आदमी है और शिकायत करता है कि उसने डेस्डिमोना और OTHELLO की गुप्त शादी के बारे में उसे क्यों नहीं बताया। रोड्रिगो खुद भी डेस्डिमोना को चाहता था, लेकिन अब उसकी OTHELLO से शादी की खबर सुनकर वह बहुत निराश हो गया था। डेस्डिमोना बर्बेंशियो की बेटी थी, जो ड्यूक ऑफ वेनिस के एक मंत्री थे, जबकि OTHELLO ड्यूक का मिलिट्री जनरल था। उन दोनों की शादी का अभी बर्बेंशियो को भी पता नहीं था। आयागो OTHELLO से नफरत करता, करता था क्योंकि उसने उसकी जगह उसके दोस्त कैशियो को लेफ्टिनेंट का रैंक दे दिया था। ओके, और वह उससे बदला लेना चाहता था। आयागो अपने दोस्त रोड्रिगो से कहता है कि वह चिंता न करे और बहुत जल्दी वह उसे डेस्डिमोना से हमेशा के लिए मिलवा देगा। उसके बाद क्या हुआ, आ, फिर वह रोड्रिगो से कहता है कि जाकर बर्बेंशियो को बता दे कि OTHELLO उसकी बेटी को भगाकर ले गया है। यह सुनकर रोड्रिगो बर्बेंशियो की घर की ओर चल देता है, लेकिन उधर आयागो OTHELLO के घर जाकर उसे बताता है कि बर्बेंशियो वहाँ आने वाला था। इस तरह आयागो दोनों तरफ चलने वाला एक दोगला इंसान, यानी कि वह उधर से उसको बोलता है और उधर से आकर उसको चुगली कर देता है। जब रोड्रिगो बर्बेंशियो को उसकी बेटी की शादी के बारे में बताता है तो वह गुस्से से भर जाता है। वह उसी समय OTHELLO के घर जाने के लिए रवाना होता है, लेकिन जब वह वहाँ पहुँचता है तो देखता है कि ड्यूक के सुरक्षा गार्ड्स वहाँ खड़े थे। वे OTHELLO के लिए ड्यूक का संदेश लाए थे। दरअसल टर्क सेना उसके आइलैंड सिप्रस पर हमले के लिए आ रही थी और ड्यूक ने OTHELLO को बुला भेजा था। ड्यूक के गार्ड्स को देखकर बर्बेंशियो OTHELLO को कुछ नहीं कहता, लेकिन मन में सोच लेता कि ड्यूक के सामने भरी सभा में वह OTHELLO की करतूत के बारे में बताएगा, जिससे उसकी बेइज्जती भी होगी और सज़ा भी उसको मिलेगी। उसके बाद OTHELLO ड्यूक से मिलने के लिए जाता है। बर्बेंशियो भी उसके पीछे पीछे ड्यूक के महल में पहुंच जाता है।
ड्यूक ऑफ वेनिस के दरबार में बर्बेंशियो OTHELLO पर इल्ज़ाम लगाता है कि उसने उसकी बेटी पर जादू टोना करके उसे अपने वश में कर लिया है और अपने साथ भगाकर शादी कर ली है। फिर वह कहता है, OTHELLO को कड़ी से कड़ी सज़ा दी जाए। लेकिन यह सुनकर ड्यूक और बाकी मंत्री OTHELLO को अपना पक्ष रखने के लिए कहते हैं। OTHELLO कहता है, उसने डेस्डिमोना पर कोई जादू टोना नहीं किया है, बल्कि वह खुद उसकी युद्ध की कहानियाँ सुनकर उससे प्यार करने लगी थी। उन्होंने प्रेम विवाह किया है। यह सुनकर सब लोग कन्विंस हो जाते हैं और OTHELLO के खिलाफ कोई एक्शन नहीं लेते हैं। उसके बाद क्या होता है, बर्बेंशियो इस बात से गुस्सा हो जाता है और वहाँ से जाने लगता है। लेकिन जाते जाते यह कहता है कि जिस तरह डेस्डिमोना ने मुझे धोखा दिया है, भगवान करे एक दिन वह तुम्हें भी धोखा देगी। वो इस बात को नोट कर लेता है। इसके बाद ड्यूक OTHELLO से कहते हैं कि वेनिस आर्मी को लेकर सिप्रस आइलैंड पर जाए और वहाँ टर्क आर्मी से लड़ाई करके उन्हें हरा दे। यह आदेश पाकर OTHELLO सिप्रस के लिए रवाना हो जाता है। उसके साथ डेस्डिमोना, उसका नया लेफ्टिनेंट कैशियो, आयागो और आयागो की पत्नी एमिलिया भी जाते हैं। एमिलिया डेस्डिमोना की सेविका थी और आयागो अपने षड्यंत्र में उसका इस्तेमाल करना चाहता था। अब हमारा जो नेक्स्ट है एक्ट टू स्टार्ट होता है यहाँ से। एक्ट वन में हमारी ये बातें थी। अब उसके बाद हमारी जो नेक्स्ट स्टोरी होगी वो सिप्रस में होगी। OTHELLO और बाकी सब लोग सिप्रस पहुँचते हैं। तभी वहाँ के गवर्नर मोंटेनो उन्हें बताते हैं कि एक तूफान ने टर्क सेना के जहाज़ों को बर्बाद कर दिया है, बचे कुछ टर्क भाग गए थे। यह सुनकर OTHELLO और बाकी सब लोग खुश हो जाते हैं। OTHELLO एक फेस्ट का आयोजन करवाकर डेस्डिमोना के साथ अपने कमरे में चला जाता है। पीछे से आयागो अपने दोस्त कैशियो को खूब शराब पिला देता है। फिर वह रोड्रिगो से कहता है कि कैशियो के साथ झगड़ा शुरू कर दे। रोड्रिगो ऐसा ही करता है और दोनों के बीच तलवार से लड़ाई शुरू हो जाती है। तभी गवर्नर मोंटेनो वहाँ आते हैं और उन दोनों को छुड़ाने की कोशिश करते हैं, लेकिन इसी बीच कैशियो गलती से उसे घायल कर देता है। तभी OTHELLO वहाँ आता है और सारी घटना की जानकारी लेता है। आयागो इस तरह से बताता है कि कैसे सारी गलती कैशियो की है। सज़ा देने के लिए OTHELLO कैशियो का रैंक छीन लेता है। इससे कैशियो निराश हो जाता है और बाद में आयागो उससे कहता है कि डेस्डिमोना बहुत दयालु है, उसके पास जाकर रिक्वेस्ट करे कि OTHELLO से बात करके उसका रैंक फिर से वापस दिलवा दे। कैसे उसके लिए मान जाता है। अब नेक्स्ट है हमारा एक्ट थ्री। अब इसमें क्या करता है कि एक्ट टू में क्या आता है कि आयागो कैशियो को बोलता है कि तू डेस्डिमोना से जाके मिल कि वह OTHELLO से तेरी सिफारिश करेगी उसकी रैंक वापस दिलाने के लिए। वो, वो, वो यही चाहता है कि उन दोनों के बीच में शक पैदा करे और OTHELLO अपनी वाइफ पर शक करे।
उसके बाद, इसके बाद आयागो OTHELLO के पास जाता है और उसके मन में कैशियो और डेस्डिमोना के रिश्ते के बारे में शक के बीज डाल देता है। देखा ना, वही हुआ ना। वह कहता है कि उसने उन दोनों को मिलते जुलते देखा है। एक दिन डेस्डिमोना ने उसका रुमाल, एक, एक दिन डेस्डिमोना से उसका रुमाल गिर जाता है। वही रुमाल, हैंडकरचीफ बोलते हैं इसको, जो OTHELLO की दादी ने उसको दिया था और OTHELLO ने उसको अपनी वाइफ को डेस्डिमोना को दिया था। एक दिन डेस्डिमोना से उसका रुमाल गिर जाता है। यह रुमाल OTHELLO ने उसे गिफ्ट के रूप में दिया था। आयागो की पत्नी एमिलिया उस रुमाल को उठा लेती है, लेकिन आयागो उससे वह रुमाल मांग लेता है। एमिलिया उसे रुमाल दे देती है, लेकिन उसे कुछ भी पता नहीं था कि आयागो उस रुमाल का क्या करने वाला था। एक दिन आयागो फिर से OTHELLO से OTHELLO को बताता है कि कैशियो चुपके से डेस्डिमोना से मिलने गया था। इससे OTHELLO को उन दोनों पर शक हो जाता है और वह आयागो से कहता है कि एविडेंस मिलते ही वह डेस्डिमोना और कैशियो को जान से मार देगा। इसके बाद आयागो को लेफ्टिनेंट का रैंक दे देता है जो पहले कैशियो का था, और आयागो यही चाहता था उससे। अब नेक्स्ट है हमारा एक्ट फोर। एक दिन आयागो डेस्डिमोना के रुमाल को कैशियो के सामान में छुपा देता है। देखा ना, एक दिन आयागो डेस्डिमोना के रुमाल को कैशियो के सामान में छुपा देता है। वह वह बियंका नाम की एक लड़की जो कैशियो को, जो कैशियो उसको पसंद करता था, को पैसे देता है और एक झूठ बोलने को कहता है। फिर वह OTHELLO से कहता है कि वह कैशियो से डेस्डिमोना और उसके अफेयर के बारे में बात करेगा और चुपके से उसका रिएक्शन देखना। तभी आयागो कैशियो से बियंका के बारे में बात करने लगता है। कैशियो भी चुपके से उससे मिलने की बातें करता है, लेकिन आयागो इतने धीरे बोलता है कि OTHELLO को लगता है डेस्डिमोना की ही बात हो रही थी। इससे उसका शक गहरा हो जाता है। इसके बाद कैशियो के जाने के बाद आयागो बियंका को लेकर आता है। वह कहती है कि कैशियो ने उसे धोखा दिया है, उसने उसे एक गिफ्ट दिया था, लेकिन वह गिफ्ट उसे पहले ही किसी और प्रेमिका ने दिया था। तभी आयागो कैशियो के सामान को ढूंढ, सामान में ढूंढकर OTHELLO को वह रुमाल दिखाता है। OTHELLO उस रुमाल को पहचान लेता है। वह रुमाल उसी ने डेस्डिमोना को गिफ्ट में दिया था। उसे लगता है कि डेस्डिमोना ने रुमाल कैशियो को गिफ्ट में दिया था। रुमाल को डेस्डिमोना और कैशियो के अफेयर का एविडेंस मान लेता है। उसे लगता है कि उसके ससुर के बात की बात सच हो गई। इसने कहा था कि काश एक दिन डेस्डिमोना उसे भी धोखा देगी। वह वो दुखी और गुस्सा हो जाता है और आयागो से कहता है कि मौका मिलते ही कैशियो को मार दे। इसके बाद आयागो अपनी अगली चाल चलने रोड्रिगो से मिलने जाता है। रोड्रिगो कहता है उसने आयागो को इतना पैसा दिया, लेकिन वह अभी भी उसे डेस्डिमोना से नहीं मिलवा पाया है। आयागो कहता है कि वह ऐसा करने ही वाला था, लेकिन अब कैशियो ने डेस्डिमोना को अपने प्रेम जाल में फंसा लिया है। वह उसे कन्विंस करता है कि कैशियो की हत्या कर दे, फिर डेस्डिमोना उसकी हो जाएगी। रोड्रिगो इसके लिए तैयार हो जाता है। अब हमारा लास्ट एक्ट बचा है, वह है एक्ट फाइव। अब इसके बारे में आपको बताता हूँ कि आगे क्या हुआ।
एक रात कैशियो अपनी धोखेबाज प्रेमिका बियंका से मिलकर वापस आ रहा था। तभी गली में रोड्रिगो उस पर हमला कर देता है। उसने अपना मुँह नकाब से ढक रखा था, लेकिन कैशियो रोड्रिगो को घायल कर देता है और उसे देख भी लेता है। पर तभी आयागो पीछे से कैशियो पर हमला कर देता है और उसे जख्मी करके अंधेरे में भाग जाता है। तभी कुछ लोग कैशियो की मदद करने के लिए आते हैं। वह कहता है कि रोड्रिगो ने उस पर हमला किया है। आयागो को लगता है कि अब रोड्रिगो को गिरफ्तार किया कर लिया जाएगा और वह उस पर नाम ले देगा, इससे उसे भी सज़ा हो सकती है। इसलिए वह जल्दी से रोड्रिगो के पीछे जाता है और एक अंधेरी गली में छुरा भोंक कर उसकी हत्या कर देता है, उसका सफाया कर दिया। फिर वह फिर वह इस सब का इल्ज़ाम बियंका पर डाल देता है। उधर घर में OTHELLO डेस्डिमोना पर बेवफाई का इल्ज़ाम लगाता है और गला घोट कर उसकी हत्या कर देता है। सो सैड। तभी एमिलिया वहाँ आती है और मदद के लिए चिल्लाती है। मोंटेनो और कुछ सैनिक वहाँ आते हैं। आयागो भी पहुँच जाता है। OTHELLO उसको डेस्डिमोना की बेवफाई के बारे में बताता है और एविडेंस के लिए उस रुमाल को दिखाता है, लेकिन एमिलिया उस रुमाल को पहचान लेती है। यह रुमाल डेस्डिमोना से कहीं गिर गया था जो उसने उठाया था। फिर उससे वह रुमाल उसके पति आयागो ने लिया था। एमिलिया समझ जाती है कि यह सब आयागो का किया धरा है। वह सबके सामने रुमाल की असली कहानी बता देती है। इससे सबको आयागो के षड्यंत्र का पता चलता है, लेकिन तभी आयागो चाकू मारकर एमिलिया की हत्या कर देता है। बता, सारे ने अपनी वाइफ को ही मार दिया। OTHELLO को अपनी भयंकर भूल का एहसास होता है। उससे उसने अपनी निर्दोष पत्नी को मार डाला था। वह विलाप करने लगता है, बहुत रोता है कि उसने गलती से उस उसको मार दिया जो उस पर अंधाधुंध प्यार करती थी। तभी अचानक वह गुस्से से आयागो को छुरा भोंक देता है, लेकिन उसे उसे जान से नहीं मारता। OTHELLO कहता है, आयागो जानवर से भी बदतर है और कामना करता हूँ कि वह सारी ज़िंदगी दुख भोगे। इसके बाद मोंटेनो और दूसरे सैनिक OTHELLO और आयागो को गिरफ्तार कर लेते हैं, लेकिन OTHELLO वहीं पर आत्महत्या कर लेता है। इसके बाद गवर्नर मोंटेनो कैशियो को OTHELLO का उत्तराधिकारी घोषित कर देते हैं और कहते हैं कि आयागो को कड़ी से कड़ी सजा दी जाए। समाप्त। जय हिंद, जय भारत। दोस्तों, कैसी लगी आपको ये मेरी कहानी? इसको मैंने इंग्लिश से हिंदी में सारांश में कन्वर्ट किया है, तब आपको ये मैंने बताया है। तो दोस्तों प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिए और इससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कीजिए। Thank you. जय हिंद।